हम आज लेकर आए हैं यह एक प्रसिद्ध पौधा जिसको आप रूप से भी जानते हैं। इसको आपने बहुत सी जगह पर देखा होगा। यह बहुत ही प्रसिद्ध हमारे देश में सर्वत्र पाया जाने वाला फूल का पौधा है। यह गुड़हल का पौधा बहुत लाभकारी है। छोटा पौधा है तो आप इसे गमले में भी लगा सकते हैं। बड़ा होने पर आप इसे क्यारी या बगीचे में लगाएं। यह बहुत सुंदर पौधा है। यह आपके घर आंगन की शोभा को बढ़ाता है। आपके पास थोड़ी जगह हो और बगीचा हो तो आप इसे ज़रूर लगाएं। और वास्तव में गुड़हल की जो दूसरी प्रजातियां हैं वे गुणकारी नहीं हैं जितनी कि यह देशी प्रजाति हैं। सिंगल फूल वाला पौधा। बालों के लिए गुड़हल का प्रयोग रामबाण है। जो लोग गंजे हैं, जिनके बाल झड़ रहे हैं, बालों में रूसी हैं, वे गुड़हल की दस पंद्रह पत्तियों को कूट कर सौ ग्राम नारियल के तेल में धीमी आंच पर पकाएं। जब वह पूरी तरह से पक जाए तो उसे आप छान कर शीशी में भर लें। फिर इसको नियमित रूप से बालों में लगाएं। इससे बालों का झड़ना बंद हो जाएगा और रूसी की समस्या से भी निजात मिलेगी। भयानक यौन दुर्बलता, धातु क्षीणता हो, जो नीम हकीमों के चक्कर में बड़े बड़े सेक्सोलॉजिस्ट के और उनके बड़े बड़े उस तरह के डॉक्टर उस तरह के डॉक्टर हैं, उनके चक्कर में घूम रहे हो, फिर भी जीवन आपका हताश निराश हो गया हो, उन भाइयों के लिए यह गुणकारी हैं, लाभकारी हैं। यह गुड़हल का पौधा <clears throat> जिनको प्रमेह की शिकायत है या धातु रोग हैं, उनके लिए गुड़हल का प्रयोग रामबाण है।
जिनको धातु रोग की वजह से नपुंसकता की शिकायत है, वे गुड़हल के फूलों को सुबह खाली पेट चबा चबा कर खाए और ऊपर से एक गिलास पानी पी ले। इससे प्रमेह, यौन दुर्बलता जैसी समस्या धीरे धीरे समाप्त हो जाएगी और पेशाब में जलन तथा मूत्र संबंधी अन्य समस्याओं में लाभ होगा। इसी तरह से जिन महिलाओं को श्वेत प्रदर, लिकोरिया की परेशानी है, उनके लिए गुड़हल का फूल बहुत ही गुणकारी है। गुड़हल के तीन फूल को प्रतिदिन खाली पेट सुबह चबा चबा कर खाए और एक गिलास पानी पी ले। इससे श्वेत प्रदर की समस्या में आराम मिलेगा, जो कि अत्यंत लाभकारी है। आजकल कामोद्दीपक दृश्यों को देखना, इसी तरह के साहित्यों का पढ़ना, इसी तरह की बातों की चर्चा करना, ये सब का कारण है आपको यौन दुर्बलता के, यौन विकृति के और बढ़ती हुई कामुकता के, यौन उच्छृंखला के यही कारण हैं। जिस विषय को हमारे यहाँ गोपनीयता और सहज रूप से व्यक्ति के जानकारी और जीवन के लिए उपयुक्त माना गया था और उ और उम्र के साथ सीखना था, आज ज़बरदस्ती सिखाया जा रहा है। ज़बरदस्ती माहौल तैयार किया जा रहा है। यहाँ तक यौन शिक्षा के नाम पर यौन उन्मुखता की बात हम कर डालते हैं। यौन शिक्षा नहीं, स्वास्थ्य शिक्षा और जीवन शिक्षा की हमें आवश्यकता है। तो उसको यौन शिक्षा के द्वारा यौन जिज्ञासा को हम शांत नहीं कर पाएंगे, उससे तो हम यौन विकृतियों को हम और बढ़ाएंगे।
इसीलिए मैं कहता हूँ, यौन जनित विकृतियाँ बढ़ानी है। इन विषयों की जो स्वस्थ जानकारी हैं, परंपराएं हैं, उनको हमें बढ़ाना चाहिए। उसके लिए यौन जनित विकृतियाँ हैं हमारे युवक युवतियों में, आज छोटे छोटे बच्चों में, उनके लिए भी हमें समाधान का उपाय ढूंढना चाहिए। कौन अपने परिवार में, क्या आपके बच्चे, आपके भावी जो देश की धरोहर हैं, इसे आप विकृत होते हुए, रुग्ण होते हुए इस तरह की दुष्कृति, इस तरह की दुष्वृत्तियों में प्रवृत्त होता हुआ निश्चित रूप से आप नहीं देखना चाहते, तो हम सब मिलकर उसका समाधान ढूंढें। यह हम सबका कर्तव्य और दायित्व है। जिनके मुंह में छाले हैं वो गुड़हल की तीन चार पत्तियों को धोकर चबाएं और उसकी लार को मुंह में चारों ओर घुमाएं। कुछ देर बाद चाहे तो उसे निगल जाएं अथवा बाहर निकाल दें। इससे मुंह के छाले ठीक हो जाएंगे और मुंह से बदबू भी नहीं आएगी। यह बहुत ही अच्छा और लाभकारी प्रयोग है मुंह के घाव और छालों के लिए। जिनको अल्सरेटिव colitis है, ulcer हैं व Apache की शिकायत है, वे गुड़हल की चार पांच पत्तियां व चार पांच फूल को पीसकर शरबत बनाकर पिए। इससे पेट संबंधी परेशानियां दूर होगी और कब्ज व अपच में भी आराम मिलेगा और आपके अंदर के घाव हैं उसे भी आप दूर कर सकते हैं। गुड़हल के शरबत से एवं मूत्र संबंधी सभी समस्याओं का हल है। यह गुड़हल का शरबत बहुत ही गुणकारी हैं और दिव्य प्रयोग हैं।